Welcome all of you again. और हम आज आपके साथ स्टार्ट कर रहे हैं अपना पहला सेशन, जिसके अंदर हम लोग जो पढ़ेंगे उसका नाम है एप्लीकेशन ऑफ IND AS। ठीक है, तो कुछ भी ज़्यादा मुश्किल नहीं, बिल्कुल ध्यान से सुनते जाना बात को, सारी बात समझ में आएगी। ठीक है <clears throat> भाई, पहले तो ये बताओ कि ये IND AS <clears throat> जो आए, <clears throat> ये IND AS क्या है, तो हम थोड़ा सा उसका हिस्टोरिकली उस टॉपिक को समझने का प्रयास करेंगे। <clears throat> तो आपके पास जो कॉपी है आप उसके अंदर ये ड्रॉ करेंगे। पहले अपना हेडिंग तो लिख ही दें, एप्लीकेशन ऑफ IND AS, उसमें फर्स्ट टॉपिक लिखें हिस्ट्री। सोचा ना था कि पहली क्लास में पहली ही चीज हिस्ट्री बताई जाएगी, कमाल हो गई बात ये तो। बताओ, FR की क्लास ज्वाइन की है, हिस्ट्री से स्टार्ट हो रही है। <clears throat> तो हम इसके अंदर आपको क्या बताएंगे, आप पहले देख लीजिए। मैंने अपनी लैंडस्केप में अगर आप कॉपी में लिख लेंगे तो अच्छी बात है, अगर आपके पास हमारे रजिस्टर पहुंच गए हैं तो आप उनका प्रयोग भी कर सकते हैं, नहीं तो आप जैसे करना चाहें वैसे कर सकते हैं। शुभांगी, <clears throat> तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि क्या-क्या हुआ। <clears throat> हम इस तरह डेट एक टाइमलाइन बना रहे हैं और उस टाइमलाइन के तहत हम लोग अपने पास आगे लिखते जाएंगे। सबसे पहले घटना जो घटित हुई वो 1970 में घटना घटित हुई। 1970 में, जब तुम पिछले जन्म में थे या उससे भी पिछले जन्म में थे तब की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो 1970 में क्या हुआ, <clears throat> जो यूरोप के <clears throat> Nations थे वो क्या हो गए, <clears throat> they got together and made Eurozone. तो सबसे पहले <clears throat> 1970 में जो यूरोप के देश थे, यूरोप के, उन्होंने क्या किया, वो इकट्ठे होके क्या बनाया उन्होंने, यूरोजोन, <clears throat> जिसके अंदर उन्होंने कॉमन करेंसी रखी यूरो। <clears throat> उन्होंने एक अपनी कॉमन करेंसी बना दी और उसी के अंदर उन्होंने एक और भी अपना गोल बना दिया। उन्होंने कहा कि हमारे पास एक कॉमन फाइनेंशियल लैंग्वेज of reporting का उन्होंने गोल रखा। उन्होंने कहा हमारा एक कॉमन गोल हो कि हमारी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की लैंग्वेज एक हो जाए। <clears throat> तो सबसे पहला 1970 में यूरोजोन में यह गोल बनाया गया और उसी के गोल के तहत एक कमेटी बना दी गई, <clears throat> international accounting standards committee IASC was formed. तो मुझे फटाफट से बताओ कि आईएएस की <clears throat> शुरुआत यूरोप के देशों ने मिलकर के की थी, जिसमें उनका ऑब्जेक्टिव क्या था कि हमें कॉमन लैंग्वेज बनाना चाहते हैं ताकि सारे यूरोप के जो देश हैं वो सब एक जैसे काम करें। <clears throat> It started issuing IAS, क्या यहीं से नाम पड़ा आईएएस? तो आईएएस 1 2 ऐसे करके उन्होंने अपने पास आईएएस जारी करने शुरू कर दिए और <clears throat> these were recommendatory. क्या ये मैंडेटरी थे? नहीं नहीं, जब शुरुआत में आए तो these were recommendatory. तो यहां पर 1970 में ये सबसे पहली घटना घटित हुई थी। <clears throat> फिर उसके बाद क्या हुआ? चलते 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 अब आया है कुछ और। अब आ गया 1981। अब कौन आ गया? 1981। 1981 में आईसीएआई को भी लगा कि भाई ये जो बात कर रहे हैं वो ठीक है, और आईसीएआई ने भी बना दिया। क्या बना दिया? Accounting standard board. Accounting standard board, जिसका नाम है एएसबी। हमारे इंस्टीट्यूट की एक बहुत बड़ी <clears throat> और बहुत अच्छी एक कमेटी है ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड, ठीक है। <clears throat> और it started issuing, बताओ जी इसने क्या स्टार्ट करने शुरू कर दिए? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। और ये भी क्या थे? These were recommendatory. क्या ये भी रिकमेंडेटरी थे? The answer is yes. इतना ही ठीक है, चलो।
<clears throat> इसका मतलब ये कि हमारे पास ऐसा हुआ और फिर उसके बाद अगली भी डेट आ गई। हम और आगे चलते हैं कि इंडिया में, मैंने इंडिया वाली बात को भी साथ में डाल दिया। फिर इसके बाद एक और घटना घटित हुई जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट थी, 1983। ये आपको कोई एग्जाम में नहीं आने वाले, लेकिन पता होना चाहिए ना, कोई पूछ ले आपको तो आपको एक बेसिक आइडिया होना चाहिए। तो मैं कोई लंबी चौड़ी हिस्ट्री नहीं बता रहा। <clears throat> क्या हुआ, international organisation of securities commission IOSCO was formed. It was, या it is rather, अभी भी है ये, it is just like SEBI of world. ओ, इसका मतलब क्या ये सेबी ऑफ द वर्ल्ड है? हाँ, जैसे सेबी ऑफ इंडिया है ना, तो वैसे मैंने आपको कंपैरिजन के लिए बता दिया, ये सिक्योरिटीज को मैनेज करती है world wide. India is member of IOSCO, तो इंडिया भी उसका एक मेंबर है, यानी कि हम इस संस्था के मेंबर हैं। इसने जब ये फॉर्म हुआ तो क्या किया, <clears throat> It had multiple goals. One of them was better mandatory reporting of financial statements. तो बताओ भाई, किसका गोल था कि मैंडेटरी हो जानी चाहिए रिपोर्टिंग ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और वो भी बेटर होनी चाहिए? <clears throat> तो ये गोल किसका था? ये गोल आयोस्को का था। उनका कहना था कि ये होने चाहिए और इसी गोल को उन्होंने पूरा करने के लिए, मैंडेटरी करने के लिए ऐसा करना स्टार्ट किया। तो ये it's a kind of SEBI. इसका मतलब हम अपने पास इसके लिए बाउंड हैं, तो इंडिया चूंकि इसका मेंबर स्टेट है तो हम इसलिए बाउंड हैं। तो उसके इस गोल का, बड़े सारे गोल थे, उसमें उसका एक गोल था कि हम इसके अंदर क्या करेंगे, हम मैंडेटरी रिपोर्टिंग करेंगे ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, ठीक है ना। <clears throat> फिर उसके बाद हम और आगे देखते हैं <clears throat> कि इसके बाद क्या हुआ। ब्लैक पेन से ही ठीक है। <clears throat> ईयर 2000, अब आ गया ईयर 2000। तो ईयर 2000 में क्या होगा, <clears throat> यहां पर क्या हुआ, IASB International Accounting Standards Board was formed. और फिर क्या हो गया इसके अंदर, it started issuing IFRS, International Financial Reporting Standards. तो ईयर 2000 से हमारे पास international financial reporting standards start हुए, आईएफआरएस स्टार्ट हुए। It's adopted IAS also. तो इसका मतलब क्या इसने गोद में ले लिए आईएएस भी? हाँ, टिल then 41 IAS were existing. तो मुझे फटाफट से बताओ, जब ये बोर्ड बना तो इसने अपने पास कितने स्टैंडर्ड आईएएस के अपने पास गोद ले लिए? इसने 41 स्टैंडर्ड जो कि पुरानी बॉडी थी उस बॉडी के 41 स्टैंडर्ड्स को अपने साथ गोद में ले लिया कि ठीक है भाई हम अपने पास इनको भी इश्यू करेंगे। यहां से वर्ष 2000 से आईएफआरएस का नाम आया, पहली बार नाम आया, उससे पहले कुछ नहीं था। और इसके पीछे कारण क्या था? उसके पीछे 1983 की ये ऑर्गेनाइजेशन थी जिसने इस को फॉर्मुलेट किया था, ये उसी के एफर्ट्स थे हमारे पास यहां से आए। आईएफआरएस 1 2 इस तरह से <clears throat> वर इशूड, इस तरह से आईएफआरएस भी स्टार्ट हो गए। तो अब हमारे को फटाफट से बताओ इंटरनेशनली बताइए क्या चीजें हो गई इंटरनेशनली। तो इंटरनेशनली हो गए एक तो आईएएस जो कि एग्जिस्ट करते हैं एक से लेकर के 41 तक, कई हट चुके थे, और इसी के साथ आईएफआरएस भी आ गया, एक से लेकर ऐसे करके चलते जा रहे हैं। आज की डेट तक ये 17 तक आ चुके हैं। मैं इसको लिखूं कि नहीं लिखूं, आई can not से because, चलो लिख देते हैं 17। बाकी इसके अंदर धीरे धीरे आगे आगे बढ़ते जाएंगे। कुछ कुछ आईएएस हटते जा रहे हैं, जैसे जैसे आईएफआरएस आते जा रहे हैं तो कुछ कुछ आईएएस उसमें से हटते जा रहे हैं because they are being improved, तो उनके आईएफआरएस आ रहे हैं तो ऑटोमेटिकली आईएएस जो है वो रिमूव किए जा रहे हैं। <clears throat> खैर यहां तक भी पहुंच गए, यहां तक भी कोई दिक्कत की बात नहीं थी। अब इंडिया पर दबाव था। अब इंडिया पे दबाव किस चीज का था? <clears throat> India पे दबाव था कि साहब आप भी अपने देश के अंदर इनको अप्लाई करिए। तो इंडिया में सबसे पहले 2006 में <clears throat> G twenty summit was held and India committed itself for IFRS। तो बताओ इंडिया ने कब अपने आप को कमिट किया? जी ट्वेंटी नेशन से ग्रुप ट्वेंटी नेशंस का समिट हो रहा था ऑस्ट्रेलिया में, वहां इंडिया ने अपने आप को कमिट कर दिया कि मैं भी अपने देश में आईएफआरएस लेकर आऊंगा। तब हमारे प्रधानमंत्री हुआ करते थे मनमोहन सिंह, तो उनकी टीम गई थी ऑस्ट्रेलिया में, उन्होंने यहां पर अपनी कमिटमेंट दे दी कि हां हम भी अपने पास आईएफआरएस लेकर आएंगे, लेकिन <clears throat> बाय कन्वर्जेंस। तो इंडिया में क्या आईएफआरएस एज इट इज आ जाएंगे या कन्वर्जेंस के थ्रू आएंगे? तो यहां पर लिखें convergence means not as it is but with minor और few changes to suit economic environments. भाई अपने देश के लॉज, अपने देश की जो समस्याएं हैं उसके मुताबिक सूट करते हुए हम अपने पास, <clears throat> उन्होंने कहा कि हम अपने पास कन्वर्जेंस कर डालेंगे और कन्वर्जेंस का गोल उन्होंने सेट कर दिया। तो यहां पर आकर के इंडिया जो था वो हमारे पास बाउंड हो गया। अब उसके अलावा आ, इस बार क्या हुआ? <clears throat> इसके अलावा 2006 में ही एक और घटना हुई, <clears throat> MCA notified company accounting standard rules 2006। यहीं पर ही एमसीए ने जो हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स थे उनको उन्होंने यहां पर लागू कर दिया, यानी एएस वन टू ऐसे करके उनतीस तक आ चुके थे और इन्हें लागू कर दिया। तो क्या इंडिया में hence accounting standards become mandatory. तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या हो गए इंडिया में? मैंडेटरी हो गए। असल में 2006 में जब इंडिया ने अपनी कमिटमेंट दिखाई तो गवर्नमेंट को यह काम तो करना ही था ना, तो उन्होंने सबसे पहले तो अपने जो एग्जिस्टिंग स्टैंडर्ड्स थे उन्होंने क्या कर दिया, उन्हें मैंडेटरी कर दिया। तो यहां सबसे पहले यही चीज आई। फिर और भी काम चलता रहा चलता रहा और फिर आ गया 2000 पंद्रह। और यहां पर क्या किया एमसीए ने, notified company Indian accounting standards rules 2015, यहां पर हमारे पास ये रूल्स आ गए <clears throat> जिसके अंदर it was called in short Ind AS. तो इसका मतलब इंडिया में 2015 में इंड एएस मैंडेटरी कर दिए गए। <clears throat> These were applied to few selected companies and auditors of such companies. तो मतलब ऑडिट वर्क करने वालों को भी इंड एएस चेक करने पड़ेंगे और कंपनी को भी इंड एएस अपने पास लगाने पड़ेंगे। तो यहां पर 2015 में ऐसी घटना घटित हुई। तो मैंने शॉर्ट में आपको एक ये एक समरी बना दी, एक हिस्ट्री की शीट दे दी कि किस तरह से हमारे पास हम इंडिया में यहां तक पहुंचे, उसके लिए प्रमुख घटनाएं ये थी। क्या ये एग्जाम के लिए रेलेवेंट है? तो यहां लिखे नॉट रेलेवेंट फॉर एग्जाम, लेकिन ये आपको मन की संतुष्टि देगा, ये आपको बताएगा कि हाँ ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि अगर कोई पूछे आपसे तो आपको पता है, ब्रीफ टाइमलाइन पता है कि कहां से लेकर कहां तक ऐसा ऐसा हुआ। क्या मैं इसका प्रिंट आउट ले लूं? ये प्रिंट आउट आपको एलएमएस पर मिल भी जाएगा। हाँ काजल, एक बार मैं उन्हें बोलता हूं चेक करेंगे। काजल, शुभांगी और नंदिनी, <clears throat> आप देख रहे हैं क्या? शुभांगी वो लोग चेक कर रहे हैं। तो आइए अब मेरे साथ साथ, <clears throat> तो ये हमारे लिए कोई एग्जाम का काम नहीं था, मैंने इसको ब्रीफली आपके साथ डिस्कस कर दिया। क्या हम आगे चल सकते हैं? सेकंड पॉइंट पर आते हैं। <clears throat> ये आज हम बिल्कुल एक इंट्रोडक्टरी क्लास लगा रहे हैं, इसके अंदर कोई ज्यादा हम चर्चा नहीं कर रहे हैं, क्योंकि मैंने कहा पहली क्लास के अंदर हम थोड़ा सा आमतौर पे बच्चों को टाइम देते हैं <clears throat> कि उनको आइडिया लग जाए कि हाँ कैसे क्लास चल रही है। दूसरा पॉइंट क्या आता है <clears throat> कि what are the goals of IFRS अगर कोई पूछ ले भाई आईएफआरएस मुख्य रूप में कैसे हैं, <clears throat> तो these are the features of IFRS. तो एक बात बताओ, जो फीचर्स ऑफ आईएफआरएस है वही फीचर तो इंड एएस के भी हो जाएंगे, क्योंकि इंड एएस आईएफआरएस पर ही बेस्ड है। फिर भी मैं ये बात लिखवाऊंगा। तो अब आपसे अगर कोई पूछ लेता है भाई तुम इतने सारी 130 क्लासें लगा के आते हो आईएफआरएस इंड एएस पढ़कर, बताओ भाई आईएफआरएस में ऐसा क्या विशेष है? तो आपको कोई जवाब देने लायक तो स्थिति होनी चाहिए ना। कोई आप कहीं गए हैं, शादी पर गए हैं, वहां खाना खा रहे हैं, एक एक भाई साहब आ गए, उन्होंने कहा सुना आईएफआरएस आईएफआरएस बड़ा हंगामा हो रहा है, भाई ये क्या है, ये एएस से कहां डिफरेंट है? तो आप ये तो नहीं कहोगे आओ मैं तुम्हारे को आईएफआरएस 1 से शुरू करता हूं समझाना ये क्या है, ऐसा तो कर नहीं सकते। You need to give very short and clear answer कि इसमें ऐसा क्या है। वी मस्ट अंडरस्टैंड, क्योंकि यही हमारे गोल भी हैं, यही हमारे फीचर भी हैं। तो नंबर 1 सुनिए जरा, <clears throat> These IFRS are principle based standards. इसका मतलब आप इनमें पाएंगे कि हम किसी प्रिंसिपल के मुताबिक काम कर रहे हैं। हम वो प्रिंसिपल्स भी बताएंगे, आईएफआरएस 1 में आएंगे, जब इंड एएस 1 पे आएंगे तो प्रिंसिपल्स बताएंगे। इसका नाम बड़े प्रिंसिपल के हिसाब से चलेंगे, रूल नहीं based. These are not rule based, these are not rule based but principle based. अब आप कहेंगे साहब ये बात पूरी थोड़ा ठीक से बताओ, रूल बेस्ड नहीं है प्रिंसिपल बेस्ड है का क्या मतलब हो गया? <clears throat> मैं आपको और बता देता हूं, US GAAP is rule based. तो यूएस गैप जो है वो रूल बेस्ड है, पर आईएफआरएस जो है प्रिंसिपल बेस्ड है। जैसे मैं आपसे कहता हूं <clears throat> कि अगर मान लीजिए मैं कहूं कि लीज के अंदर चेक इकोनॉमिक लाइफ, हम इकोनॉमिक लाइफ को चेक करते हैं, which should be approximately equal to lease term. अब मुझे ये बताओ, ये जो मैंने सेंटेंस लिखा है ये कोई रूल बेस्ड है कि प्रिंसिपल बेस्ड है? This is principle based. इसका मतलब हमने अपने पास एक प्रिंसिपल की बात करी कि भाई ठीक है ये अप्रॉक्सीमेटली इक्वल है, आपको सोचना पड़ेगा हर बार। ये प्रिंसिपल बेस्ड है कि अप्रॉक्सीमेटली का मतलब क्या हो गया, इसमें जजमेंट इन्वॉल्व हो गई। हमारा गोल ये हो गया कि भाई ये लगभग बराबर होने, ये चेक करना है। वेयर एज अगर मैं यूएस की बात करता हूं तो वो क्या कहते हैं, लीज में check economic life which should be approximately 90% equal to lease term. अब मुझे ये बताइए, क्या यूएस गैप में, ये यूएस गैप है, जब उन्होंने 90% कह दिया, इसका मतलब उन्होंने आपका जजमेंट का स्कोप खत्म कर दिया। जजमेंट का scope is less, judgement scope is less, क्योंकि उन्होंने आपको क्लियर कट बता दिया भाई हम 90% को देखते हैं, यहां क्या हम 80% को भी देख सकते हैं। तो ये बेसिकली प्रिंसिपल बेस्ड है, जबकि ये प्रिंसिपल बेस्ड नहीं है। इसका मतलब हमारे स्टैंडर्ड्स में आपको बहुत ज्यादा प्रिंसिपल का पालन करना पड़ेगा। इसी बात को मैं किसी और प्रकार से भी लिखना चाहता हूं, हालांकि वो सेकंड पॉइंट नहीं है, लेकिन फिर भी सेकंड लिख दिया। Hence IFRS involves lots of judgment. तो मुझे फटाफट से बताओ, जब आप स्टैंडर्ड पढ़ोगे तो क्या उसमें बार-बार जजमेंट आपको लगानी पड़ेगी? तो मुझसे ये ना कहना सर ये कितने पर होगा, तो मैं बोलूंगा भाई ये आपको फैक्ट्स ऑफ द केस में खुद सोचना पड़ेगा। तो इसका मतलब हम इसमें जजमेंट बेस्ड ज्यादा होंगे। फिर और हमारे पास क्या चीज है, IFRS are for substance over form. हम सब्सटेंस ओवर फॉर्म के लिए ही काम करेंगे। जैसे एग्जाम्पल के रूप में <clears throat> डिबेंचर्स आर, फटाफट से बताओ डिबेंचर्स क्या है? डिबेंचर्स आर कैपिटल और इक्विटी और लायबिलिटी। आप इसे क्या समझते हैं? डिबेंचर्स जो हैं वो कैपिटल और लायबिलिटी में दोनों में से क्या मैं क्लासिफाई करूं? तो भाई आप कहेंगे साहब डिबेंचर्स तो बचपन से लेके आज तक पढ़ते रहे, अमन ने तो बता भी दिया, शुभम ने भी बता दिया, कपिलेश ने भी बता, कल्पेश ने भी बता दिया। उन्होंने कहा साहब दिस इज लायबिलिटी। <clears throat> आपने बिल्कुल ठीक कहा, बट मैं आपसे कहना चाहता हूं <clears throat> debentures can be capital also based on substance. ओ, इसका मतलब आपको सब्सटेंस देखना है, सच्चाई देखनी है, सच्चाई। इसका मतलब बेस्ड ऑन सच्चाई। फॉर्म क्या होता है? शक्ल। आपने सच्चाई को देखना है, शक्ल को नहीं देखना है। इसका मतलब यह हो गया कि शक्ल उसकी मान लीजिए लायबिलिटी जैसी है, पर यह हो सकता है वो कैपिटल भी हो। तो आप अपने स्टैंडर्ड में बार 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 चेक करेंगे कि यह सब्सटेंस ओवर फॉर्म में क्या हो रहा है। तो आप पाएंगे कि हमारे स्टैंडर्ड कभी भी किसी को नाम से क्लासिफाई नहीं कर देंगे। जैसे मैं बोलूंगा ये इक्विटी शेयर कैपिटल है, तो आप कैपिटल नहीं बोल देंगे, इट कैन बिकम लायबिलिटी। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं, किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी की कैपिटल जो है वो रिफंडेबल होती है, तो इसमें फीचर लायबिलिटी का नहीं महसूस हो रहा। किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी की कैपिटल रिफंडेबल होती है, यानी कैपिटल विल बी रिफंडेड। तो इसमें रिफंडेबल होने का जो फीचर है दैट मेक्स इट लायबिलिटी. लेकिन नाम उसका क्या है? नाम है उसका इक्विटी कैपिटल। तो इक्विटी कैपिटल देखकर तो यही लगता है कि कैपिटल है, लेकिन उसके फॉर्म पर मत जाओ, उसकी सच्चाई पर जाओ, क्योंकि ये रिफंडेबल है, इसलिए हम उसे क्लासिफाई कैसे करते हैं? हम बोलते हैं ये लायबिलिटी है। इसका मतलब हम लोग सब्सटेंस ओवर फॉर्म का पालन करेंगे, हम बोलेंगे साहब इसके अंदर हमें सब्सटेंस का काम करना है। फिर इसके अलावा <clears throat> IFRS use fair values at lots of places, जगह जगह फेयर वैल्यूज का इस्तेमाल होता है। इसका मतलब यह कि हम बार बार बोलेंगे इसको फेयर वैल्यू पर लेकर आओ, इसको फेयर वैल्यू पर लेकर आओ। क्या मैं कह सकता हूं ये हमारा आने वाला फ्यूचर है, <clears throat> फ्यूचर ऑफ वैल्यूअर्स। बड़े सारे लोग आने वाले समय में वैल्यूअर्स बन जाएंगे, क्योंकि आईएफआरएस जगह जगह पर फेयर वैल्यू मांगता है। अगर आपको पता हो, <clears throat> आई डोंट नो आप लोग अभी आजकल दफ्तर में काम कर रहे हैं कि नहीं, क्या शेड्यूल 3 में आपने फेयर वैल्यू किससे निकलवाई है? Who had calculated, who had calculated ये फैक्ट मेंशन करना पड़ रहा है। ये अमेंडमेंट अभी आई है, ये अमेंडमेंट कब आई है? 18 मार्च 2021 को आई है। तो 18 मार्च को एक अमेंडमेंट आई, फेयर वैल्यू किसने निकाली है इसको मेंशन करना पड़ेगा। तो मुझे ये बताइए, क्या ये आपको घटना ये नहीं बताती है कि आने वाले समय में फेयर वैल्यूज के ऊपर घपले होंगे? इस वजह से अभी तो उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि बताओ भाई वो रजिस्टर्ड वैल्यूअर है कि नहीं है। आने वाले समय में फेयर वैल्यू के ऊपर भी स्टैंडर्ड आ जाएंगे, फेयर वैल्यू के ऊपर भी कानून आ जाएंगे, क्योंकि आईएफआरएस जगह जगह पर फेयर वैल्यूज का यूज करता है। इसका मतलब we must know कि इतना ही बार फेयर वैल्यूज वर्ड सुनेंगे आप हमारी क्लासों में कि आप कहोगे तो भाई बहुत बढ़िया धंधा होने वाला है, अगर आप फेयर वैल्यूज वैल्यूअर हैं तो बहुत अच्छा काम हो सकता है। इंस्टीट्यूट इसका एक कोर्स भी करवाता है फेयर वैल्यूएशन का, अगर आप वो करना चाहें कर सकते हैं। इसके अलावा <clears throat> हम और भी बात करेंगे। शुभांगी बेटा वो चेक कर रहे हैं, उसके अंदर अगर मान लो कोई दिक्कत है तो कोई बात नहीं। <clears throat> इसके अलावा focus of IFRS is on <clears throat> consolidated financial statements. वो कहता है हमेशा <clears throat> हमें कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट्स पर देखना चाहिए। इसका मतलब आईएफआरएस कम इंपॉर्टेंस देते हैं। IFRS give very low importance to separate financial statements. तो मुझे ये बताओ, हमारे स्टैंडर्ड रिलायंस इंडस्ट्री के फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे ज्यादा रिपोर्टिंग, ज्यादा फोकस किस पर कर रहे होंगे? वो उनके कंसोलिडेटेड पर कर रहे होंगे, क्योंकि गड़बड़े इधर से ही होती हैं। दो सेपरेट स्टेटमेंट्स के अंदर ही तो हम गड़बड़े करते हैं आपस में ट्रांजैक्शन करके, और यहां पर वो ट्रांजैक्शन एलिमिनेट हो जाती हैं, इसलिए हमारा फोकस यहीं पर होने वाला है। अब जगह जगह पर पाएंगे, मैं कहीं भी रिपोर्टिंग की बात करूंगा तो होगा आप कहेंगे कि साहब ये कंसोलिडेशन की चर्चा बार बार क्यों करते हो, क्योंकि यही हमारा फ्यूचर है, हम इसी के कंटेक्स्ट में काम करने वाले हैं। And you will feel in the office also कि ये चीजें जितनी बार मांगी जाती हैं इससे लगेगा कि हाँ भाई ये तो कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, जो पहले कभी नहीं था, आजकल ये इंपॉर्टेंट बहुत हो गया, ठीक है ना, क्योंकि ये आईएफआरएस का मुख्य गोल है, यानी उसका ये मेन काम है कि हमको ऐसा ही करना है। इसके अलावा आप पाएंगे <clears throat> Disclosures have increased a lot in IFRS. IFRS में डिस्क्लोजर बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं, बहुत सारे डिस्क्लोजर्स जो हैं वो इंक्रीज हो गए हैं। तो आप पाएंगे कि अरे पेज ही पेज भरे हुए हैं डिस्क्लोजर, ये भी करो, ये भी करो, ये भी करो, ये भी करो। इसीलिए तो आपके पेपर का नाम भी क्या है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग नहीं है आपके पेपर का नाम, आपके पेपर का नाम क्या है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। इसका मतलब आप यहां पर यह सब सीखेंगे कि क्या-क्या डिस्क्लोजर्स होते हैं और क्या-क्या डिस्क्लोजर्स हमारे पास नहीं होते हैं। ये हमारे मुख्य फीचर्स हैं। अगर कोई आपसे पूछ ले, again not relevant for exam but of course आपको पता होने चाहिए थे। थर्ड बात करते हैं <clears throat> convergence of IFRS and Ind AS। अच्छा मुझे ये बताओ, जब मैं IFRS बोलता हूं तो क्या IFRS के साथ IAS भी अंडरस्टूड है? हाँ, ये दोनों हमेशा इकट्ठे ही माने। मैं अगर कभी आपको अकेला बोल भी दूं IFRS तो इसका मतलब IAS भी साथ में ही है, क्योंकि हमने गोद ले लिए थे ना उनको, तो IAS भी हमारे ही बच्चे हैं, हम ही ने गोद लिया हुआ है इनको, ठीक है। तो IFRS और IAS एक ही बात है। तो मैं अगर इनकी कन्वर्जेंस की बात करता हूं Ind AS के साथ, तो मतलब मैं बात कर रहा हूं कि इंडिया में जब ये आए तो क्या हुआ। लिखें Ind AS are <clears throat> exactly same as IFRS IAS except few changes. <clears throat> Hence, due to these few changes, we call Ind AS as converged IFRS oblique IAS. अगर ये चेंजेस ना होती, <clears throat> if India had made no change, it would be called that India has adopted IFRS oblique IAS. तो तब किस वर्ड का अडॉप्ट यूज होता? तब अडॉप्ट वर्ड का यूज होता। <clears throat> But India has not adopted.
IFRS. It has converged. क्या आपको मीनिंग समझ में आ रहा है कि हमने अडॉप्ट नहीं किए हैं, हमने कन्वर्ज किए हैं। <clears throat> Hence few differences exist between Ind AS and IFRS, IAS. तो हमारे पास कुछ चेंजेस एग्जिस्ट करती हैं। अब मुझे <clears throat> आप कहेंगे साहब वो चेंजेस कौन-कौन सी हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं। एक है सिग्निफिकेंट चेंजेस, जो बड़ी सिग्निफिकेंट चेंजेस हैं तो उनको हम बोलते हैं अपने पास <clears throat> कार्व इन और कार्व आउट। कार्व इन मतलब <clears throat> नया पॉइंट डाला और कार्व आउट का मतलब है पॉइंट हटाया, जो सिग्निफिकेंट है। इसका मतलब कोई पॉइंट या तो इंडिया वालों ने नया डाल दिया या इंडिया वालों ने कोई पॉइंट हटा दिया। <clears throat> आपके कोर्स के लिए 6 डिफरेंसेस एग्जिस्ट करते हैं फॉर CA FINAL. तो इसका मतलब आईएफआरएस में और हमारे इंड एएस में कितने डिफरेंसेस हैं? सिर्फ 6 डिफरेंस है। मैं किन की बात कर रहा हूं? सिग्निफिकेंट चेंजेस की। इसका मतलब सिग्निफिकेंट डिफरेंसेस जो हैं वो सिर्फ 6 हैं और कुछ नहीं है। तो आपको ये 6 डिफरेंस पता होने चाहिए वो कौन-कौन से हैं। इसके अलावा नॉन सिग्निफिकेंट डिफरेंस, कौन-कौन से नॉन सिग्निफिकेंट डिफरेंसेस हैं, ये तो बड़े सारे हैं। <clears throat> मेनी सच डिफरेंसेस, तो वो हमारे पास मेनी सच डिफरेंसेस में कौन-कौन से हैं, जरा उनके बारे में ही बात करते हैं। <clears throat> IFRS and IAS call balance sheet as statement of financial position, but Ind AS calls it balance sheet. क्या ये डिफरेंस सिग्निफिकेंट लग रहा है कि बैलेंस शीट का नाम इंडिया में हम लोग बैलेंस शीट बोलते हैं, इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग उसका नाम स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन बोलता है। ऐसे ही हमारे पास प्रॉफिट एंड लॉस का है कि इंडिया में हम लोग बोलते हैं प्रॉफिट एंड लॉस, इंटरनेशनल बोलते हैं स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल परफॉर्मेंस। तो ऐसे डिफरेंसेस हैं। These differences are in names only. तो क्या ये कोई सिग्निफिकेंट है? The answer is no. <clears throat> Similarly for pre P and L also difference exist, उसके लिए भी ये डिफरेंस एग्जिस्ट करता है। अच्छा, इसके अलावा मतलब ये हर स्टैंडर्ड में कई कई जगह आता है, तो अगर इनको हम गिनेंगे तो बड़े सारे डिफरेंस हो जाएंगे ना, हर स्टैंडर्ड में ये डिफरेंस आ रहा होगा, तो ऐसे तो बड़े सारे डिफरेंस हो जाएंगे। तो हमने कहा वो डिफरेंसेस को काउंट करने की आवश्यकता नहीं क्योंकि ये सिग्निफिकेंट नहीं है। दूसरा है removal of options. Removal of options ये क्या है? IFRS gives multiple treatments oblique alternatives or options to do a specific treatment. भाई IFRS कहते हैं आप ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, तो क्या वो सारे ठीक हैं? अगर IFRS आपको मल्टीपल ट्रीटमेंट्स दे रहा है कि आप ट्रीटमेंट वन भी कर सकते हैं, टू भी कर सकते हैं, थ्री भी कर सकते हैं, तो क्या सारे IFRS हैं? द आंसर इज यस, क्योंकि IFRS ही अलाउ करता है। But in Ind AS we have removed lots of alternatives. तो ये बताओ ऑल्टरनेटिव रिमूव करने से क्या हम IFRS से डिफरेंट हो जाएंगे? सोचिए आराम से, क्या ये सिग्निफिकेंट डिफरेंस है? आपको कहा जाता है कि ऐसा है कि आप अपने पास चाहो तो बैलेंस शीट को लिक्विडिटी में भी बना सकते हो या परमानेंस के ऑर्डर में भी बना सकते हो। और एक कंपनी ने उठाकर उसको कहा कि नहीं, अब हमारे Ind AS ने कह दिया हम तो उसे परमानेंस के ऑर्डर में ही बनाएंगे, तो क्या हमारी बैलेंस शीट अलग हो गई? नहीं, द आंसर इज क्या दिक्कत है उसके अंदर, हमने एक ऑप्शन को हटा दिया ना, लेकिन जो ऑप्शन बची हुई है वो IFRS की तो बची हुई है। इसका मतलब इससे भी कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं आ रहा। ओके, तो जहां सिग्निफिकेंट डिफरेंस है वो तो फंडामेंटली चेंज होगा, वो सिर्फ छह ही आ रहे हैं इसके अंदर। फिर इसके अलावा removal of first time application treatment in Ind AS. भाई इंड एएस में फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन कैसे होगी उसका ट्रीटमेंट भी हमने रिमूव कर दिया। क्यों कर दिया? <clears throat> Because it is given by MCA, क्योंकि एमसीए ने अपना ट्रीटमेंट बता दिया कि फर्स्ट टाइम कैसे होगा, तो हमने कहा ठीक है जब फर्स्ट टाइम बता ही दिया उसके अंदर तो हर स्टैंडर्ड में लिखना पहली बार अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, पहली बार अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, हमने वो ट्रीटमेंट हटा दिया क्योंकि हमने उसको अपने पास एमसीए ने फर्स्ट टाइम के लिए। तो क्या ये भी कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस है? द आंसर इज नो, क्योंकि फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन का डिफरेंस जो है वही है और कुछ नहीं है, और वो भी यहां पर हमारे पास आईएफआरएस में है, हमने उसे एमसीए ने बता दिया, तो इसका मतलब कोई डिफरेंस उसके अंदर भी एग्जिस्ट नहीं करता है। तो कुल मिलाकर के मुझे बताओ, जब भी मैं आपसे बोलूंगा आईएफआरएस के साथ डिफरेंस, तो आपको कहां पर फोकस करना है? इन छह डिफरेंसेस पर फोकस करना है जिनको हम कार्व इन कार्व आउट बोलते हैं। ओके, <clears throat> अगेन क्या ये मेरे पास एग्जाम में ऐसा आएगा? आई कैन नॉट से कि एग्जाम में कार्व इन कार्व आउट आएगा, वो पूछेगा, ये थ्योरी नहीं पूछेगा, लेकिन वो छह डिफरेंसेस पर सवाल पूछता है। इसका मतलब हमको उसके बाद जब हम पहुंचेंगे तो आपको ना कार्व इन क्या होते हैं, कार्व आउट क्या होते हैं बताना नहीं पड़ेगा। ये थ्योरी आपका एक बैकग्राउंड तैयार कर रही है कि ये वर्ड्स आपको यूज करेंगे हम जब क्लासेस में, तो आपको पता होगा ये क्या बोल रहे हैं। ओके, तो ये हमने अपने पास एक बेसिक स्टार्टिंग क्लास लगा रहे हैं ना कि यहां से हम शुरू कर रहे हैं। मैं ऐसे ही बोलूंगा इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कमेटी कभी होती थी, या मैं बोलूंगा आयोस्को होता था, इंडिया ने अडॉप्ट नहीं किए, कन्वर्ज किए हैं, और ये फिर हमने कहा एमसीए ने ऐसा ऐसा कर दिया। These are all theoretical points, but of course ये आपको समझने के लिए बहुत जरूरी है, बिकॉज आने वाली चर्चा आपको अच्छी लगेगी अगर आपकी इसकी बैकग्राउंड क्लियर होगी। तो मैं साथ साथ हर एक बात लिखे भी जा रहा हूं कि आप जब भी रिवाइज करना चाहें सिर्फ इसको पढ़ भी लेंगे तो आपको तुरंत रिवाइज हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। <clears throat> एक चौथा point, application of Ind AS. किन पर यह स्टैंडर्ड अप्लाई करते हैं? <clears throat> इंड एएस किन पर अप्लाई करते हैं? पार्टनरशिप फर्म पे अप्लाई करता है कि नहीं करता, कंपनी पे अप्लाई करता है कि नहीं करता, सोल प्रोप्राइटर पे अप्लाई करता है कि नहीं करता है। तो यह सवाल उठता है कि ये इंड एएस किन पर अप्लाई करते हैं। <clears throat> तो हम अपने पास अब ये इसके बारे में जरा बताना, रिलायंस इंडस्ट्रीज पर इंड एएस अप्लाई होते हैं? तो आप कहेंगे हाँ रिलायंस इंडस्ट्रीज पर अप्लाई होते हैं, लेकिन एक छोटी कंपनी पर इंड एएस अप्लाई होते हैं कि नहीं? तो ये जानने के लिए हमको ये समझना है कि किन पर ये अप्लाई होते हैं। ठीक है, तो लिखिएगा <clears throat> Ind AS are applicable on following.
Number one, companies listed or process of listing, any exchange, any security. It includes non-banking finance company but does not include bank and insurance companies. तो मुझे फटाफट से ये बताओ, एक्सिस बैंक लिमिटेड, क्या एक्सिस बैंक लिमिटेड भी लिस्टेड है? फटाफट से पहले ये बताओ, क्या एक्सिस बैंक लिमिटेड भी लिस्टेड कंपनी है? तो एक्सिस बैंक लिमिटेड भी एक लिस्टेड कंपनी है, तो कायदे से तो उस पर इंड एएस लगने चाहिए ना, बट मैंने कहा डज नॉट इंक्लूड, इसका मतलब आपने बैंकों पर और इंश्योरेंस कंपनी पर इंड एएस अप्लाई नहीं करने हैं। सर ये तो घोर अन्याय है, जिन पे लगने चाहिए थे सबसे ज्यादा लॉजिकल स्टैंडर्ड, उन पे हमने क्या कर दिया, हमने कहा इन पर अप्लाई नहीं होंगे। <clears throat> वैसे तो चाहिए नहीं है, पर मैं आपको वैसे बता रहा हूं, यहां पे रफ के अंदर बता रहा हूं आपको, इसका प्रिंट आउट वैसे आपको मिल जाएगा, ये मैंने रफ में बताया। Government tried applying Ind AS to banks and insurance companies. Government ने ट्राई किया, कब ट्राई किया? एक चार दो हजार अठारह। गवर्नमेंट ने एक चार दो हजार अठारह को ट्राई किया, but it could not. Sir क्यों? <clears throat> बैंकों को समय चाहिए था इंड एएस लगाने के लिए, वो कहते हैं साहब इसमें जितनी रिक्वायरमेंट है हम वो पूरी नहीं कर पा रहे हैं, इसका मतलब वो बैंक नहीं कर पाए। फिर क्या हो गई, पोस्टपोन हो गई डेट, पोस्टपोन टू एक चार उन्नीस, अगेन कुड नॉट। ओ, इसका मतलब ऐसा नहीं कि हम ट्राई नहीं कर रही गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ट्राई कर रही है लेकिन हो नहीं पा रहा, बैंक तैयार नहीं हो पा रहे हैं। फिर पोस्टपोन्ड टू एक चार दो हजार बीस, again could not due to, अब कौन आ गया, कोविड आ गया।
अब कोविड की वजह से ट्राई नहीं, पोस्टपोन हो गए। भाई दो साल तो पहले बैंक तैयार नहीं हुए, फिर बैंक थोड़े से तैयार हुए तो कोविड आ गया। अब कोविड से क्या प्रॉब्लम आ गई, क्योंकि इकोनॉमी अचानक रुक गई और बैंकों में से कई बैंक डूब सकते हैं इंड एएस लगाने के बाद, क्योंकि बैंकों के भीतरी हालात अच्छे नहीं है। द मोमेंट आप उन पे इंड एएस लगाएंगे तो उनका एक्चुअल एक्सरे हो जाएगा कि उसके भीतर की कमियां बाहर निकल आएंगी। तो हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं पर्दा लगा रहने दो अभी बैंकों पर, अभी उनके ऊपर से ना पर्दा हटाओ, अगर वो पर्दा हट गया तो मुश्किल हो जाएगी। नाउ आई, मैं अपनी बात कर रहा हूं, expect that government will try it around 2024। इसका मतलब 2024 से पहले मुझे नहीं लगता है। अब क्या मैं गलत भी हो सकता हूं? हाँ, 2000 हो सकता है 23 में आ जाए, हो सकता है 2025 में। 2021 में गवर्नमेंट ने ट्राई ही नहीं किया, 2022 के लिए अभी तक कोई जानकारी नहीं है। इसका मतलब this is what I know. तो आपको ये पता होना चाहिए कि बैंकों पर ऐसा नहीं कि हम ट्राई नहीं कर रहे थे, हो नहीं रहा है। तो मुझे फटाफट से बताओ किन पर ये इंड एएस अप्लाई होंगे? सभी लिस्टेड कंपनीज पर या जो companies in process of listing है, एनी एक्सचेंज, किसी भी एक्सचेंज, चाहे वो इंडिया की है चाहे वो इंटरनेशनल है, एनी सिक्योरिटी, चाहे वो कोई शेयर है, चाहे वो कोई डिबेंचर है, चाहे कोई बॉन्ड है, यानी सभी कवर हो जाएंगे। क्या एनबीएफसी कवर हो जाएगी? हाँ, बैंक नहीं होंगे, एनबीएफसी हो जाएगी। ओके, एनबीएफसी पे 1/4/2019 को गवर्नमेंट ने अप्लाई कर दिया। उन्होंने चूं चाह तो बहुत की थी कि मत करो मत करो, लेकिन गवर्नमेंट ने इनको सुना नहीं और इन पर अप्लाई कर दिया। बाद में कोविड आ गया, बैंक बेचारे रह ही गए। <clears throat> अच्छा, अब मैं आपसे एक बात बोलता हूं, अ, अभी बोलूं या वो बात बार बार आनी है तो बार बार के साथ ही बोल दूं, तो मैं बार बार वाली बात को भी नहीं लिख रहा हूं, ठीक है। मैं बात बोल देता हूं, लिखा नहीं मैंने। बात मैं क्या बोलने जा रहा हूं सुनिए। मैं ये बोलने जा रहा हूं कि अगर मान लो किसी लिस्टेड कंपनी पे इंड एएस अप्लाई होंगे तो उसकी फैमिली पर भी इंड एएस अप्लाई होंगे। ये बात मैंने लिखी नहीं, बाद में लिखूंगा। अगर मान लो इंड एएस रिलायंस इंडस्ट्रीज पे लिखेंगे तो रिलायंस इंडस्ट्रीज के ग्रुप पे अप्लाई होंगे, उसके परिवार पे अप्लाई होंगे, मतलब होल्डिंग कंपनी पे अप्लाई होगा, सब्सिडरी पे अप्लाई होगा, एसोसिएट पर अप्लाई होगा, जॉइंट वेंचर पे अप्लाई होगा। चार लोग होते हैं परिवार के, चारों पे अप्लाई होगा। ओके, इसका मतलब अगर मान लीजिए किसी भी कंपनी को आप घेर लेंगे तो उसके परिवार की सारी कंपनी आ जाएंगी। तो ये बात मैं बाद में लिखवा दूंगा क्योंकि पॉइंट सबके लिए कॉमन होगा, तो मैं इस बात को बाद में लिखवा दूंगा। चल सकते हैं आगे। तो मैंने कहा हमारी कंपनीज में ये वाली कंपनीज हैं जिनको हम बोलते हैं कि इन पर तो हमारे पास इंड एएस लगेगा। अनलिस्टेड कंपनीज, अब कौन सी कंपनीज आ गई जो कंपनीज अनलिस्टेड है, क्योंकि लिस्टेड तो ऊपर ही आ गई। तो हमने कहा unlisted companies whose Net worth is more than और equal to 250 crore on 31st March of last year. जिनकी भी नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे अधिक है। हाँ, गार्गी ने पूछा है सर क्या ये सब्सिडरी ऑफ होल्डिंग कंपनी पर भी अप्लाई होंगे? यस, इसका मतलब जिस लिस्टेड कंपनी पर अप्लाई करेंगे उसकी सभी सब्सिडरीज पर अप्लाई हो जाएगा, और अगर वो सब्सिडरी लिस्टेड कंपनी है तो उस पर अप्लाई हो गया तो उसके पेरेंट पे भी अप्लाई हो जाएगा। ओके, तो इसका मतलब पूरे के पूरे परिवार पे इंड एएस अप्लाई होंगे जब भी अप्लाई होंगे, ठीक है। अब बारी आ गई अनलिस्टेड कंपनीज की। लिस्टेड तो ऊपर ले आए थे या प्रोसेस ऑफ लिस्टिंग तो ऊपर ले आए थे, तो इसका मतलब अब हमारे पास अनलिस्टेड कंपनीज आ गई। हाँ, मृदुल ने कहा कि अनलिस्टेड कंपनीज में प्राइवेट कंपनीज, ऑफ कोर्स इसमें प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज आ गई। तो जिनकी नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज्यादा है, कब देखना है? 31 March of the last year, उनको अगले साल से इंड एएस लगाने पड़ जाएंगे, ठीक है ना। अच्छा, विशेष ने पूछा है what about the subsidiaries of associates? जी नहीं विशेष, हमारी सब्सिडरीज हमारे एसोसिएट, हमारी सब्सिडरी की सब्सिडरी हमारी सब्सिडरी है, बट हमारे एसोसिएट और हमारे जॉइंट वेंचर की सब्सिडरी हमारी नहीं होती है। ओके, इसलिए हम वहां, उनको वहां तक नहीं जाते। तो हम अपने पास एसोसिएट्स और जॉइंट वेंचर में तो एक लेयर तक जाते हैं, बट सब्सिडरीज में हम आगे तक जल चलते चले जाते हैं। हमारी सब्सिडरी, सब्सिडरी की सब्सिडरी, सब्सिडरी की सब, वैसे ऐसी लेयर होती नहीं है, पर मैंने कहा जहां तक जाना ले जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं। सब्सिडरी के आगे एसोसिएट, सब्सिडरी के आगे ज्वाइंट वेंचर, लेकिन एसोसिएट और ज्वाइंट वेंचर का आगे कुछ नहीं। ओके, तो हमने कहा हम अपने पास इसको जिनके नेटवर्थ इतनी ज्यादा है उनको ले लेंगे। Sir what is the meaning of net worth? तो लिखे net worth is equal to equity capital plus preference capital if it qualifies as equity. अच्छा, इक्विटी का मतलब है सच में, सच में कैपिटल, और प्रेफरेंस कैपिटल भी मैंने बोला अगर वो इक्विटी क्वालिफाई कर जाए। क्या ऐसा हो सकता है कि बाद में मैं बोलूं कि preference share capital can be liability? Okay, इसका मतलब जब आपको क्लियर कट पता हो ये इक्विटी है, इक्विटी मींस जो ओनर की है, तभी यहां पर लेंगे, अन्यथा नहीं लेंगे। What if, uh, sir, what is applicable only listed exchange or security? Pranav, listed exchange नहीं बोला मैंने, कहा एनी एक्सचेंज। मैंने कहा हमारे पास वो किसी भी एक्सचेंज में, न्यूयॉर्क में लिस्टेड है कि इंडिया में लिस्टेड है कि दिल्ली में लिस्टेड है, एनी स्क्रिप, कोई बॉन्ड लिस्टेड है, कुछ भी चीज हो सकती है इसके अंदर, ठीक है ना। हाँ शुभांगी बेटा, मैं एक बार फिर चेक कराऊंगा, आप निश्चिंत रहे। <clears throat> तो equity capital plus preference share capital plus फ्री रिजर्व्स, जिसमें general reserve, P and L, retained earnings etcetera. बाकी फ्री रिजर्व में और क्या आता है लेटर ऑन डिस्कस कर लेंगे किसी और जगह पर, <clears throat> हमारे पास कई बार इसकी चर्चा होगी। Minus losses plus capital reserve arising from government grant. ये आपको पता है गवर्नमेंट ग्रांट में आप कैपिटल रिजर्व में ग्रांट डालते थे जब छोटे बच्चे थे, प्रमोटर कंट्रीब्यूशन वाली। मैं उसका हवाला दूं कि आपको याद आ गई है? <clears throat> प्रमोटर कंट्रीब्यूशन ग्रांट। तो सारे कैपिटल रिजर्व नहीं आएंगे, सिर्फ कौन सा वाला कैपिटल रिजर्व बोला है, सिर्फ अराइजिंग फ्रॉम गवर्नमेंट ग्रांट। और वो कौन सा ग्रांट होती थी? प्रमोटर कंट्रीब्यूशन वाली ग्रांट होती थी, वही वाला कैपिटल रिजर्व आएगा हमारे पास यहां पर। अच्छा, अब एक आपके मन में सवाल आ रहा होगा, सर हम अपने पास क्या रिवैल्यूएशन रिजर्व ले सकते हैं? The answer is no. Sir हम अपने पास कोई और स्पेसिफिक रिजर्व ले सकते हैं? The answer is no. <clears throat> तो लिखें do not consider revaluation reserve और एनी स्पेसिफिक रिजर्व। <clears throat> एक और मैं आपके साथ बात करता हूं, शायद आपको पता हो, एक इसॉप रिजर्व भी होता है। इसॉप रिजर्व क्या था? अगर आप इंटरमीडिएट में पढ़े थे, आप एक चैप्टर जिसके अंदर शेयर बेस्ड पेमेंट का था, उसमें हम अपने एम्प्लॉइज को कुछ ऑप्शंस देते थे और उसका हम क्रेडिट जनरेट करते थे और उसको हम क्रेडिट को अपने पास रिजर्व एंड सरप्लस में डालते थे और हम बोलते थे ये लेटर ऑन अपने पास रिजर्व जब शेयर देंगे तो डेबिट कर देंगे। कुछ याद आ रहा है आपको अपने पास? हालांकि ये सब चर्चाएं होंगी हमारे पास, ठीक है ना, इसॉप रिजर्व की भी, फ्री रिजर्व की भी चर्चा होगी हमारे पास, बट राइट नाउ क्योंकि नेटवर्थ का मैं मीनिंग यहां बताना चाहता हूं ताकि आपको ध्यान रहे कि नेटवर्थ का मतलब यहां पर क्या लिया हुआ है। तो ESOP reserve is considered as free reserve, हम यहां पर उसको फ्री रिजर्व लेते हैं। तो इसका मतलब इसॉप रिजर्व में क्या, जो इसॉप रिजर्व है क्या वो भी यहां पर इंक्लूड हो जाएगा? द आंसर इज यस, वो भी इंक्लूड हो जाएगा। तो मुझे ये बताओ, क्या अनलिस्टेड कंपनीज भी, बड़ी बड़ी अनलिस्टेड कंपनीज भी कवर हो गई इसके अंदर? The answer is yes. मैं वैसे आपसे पूछ रहा हूं, मैं आपसे पूछ रहा हूं, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की एक अनलिस्टेड वेरी स्मॉल सब्सिडरी है, फटाफट से बताओ, इस पर इंड एएस अप्लाई होंगे कि नहीं होंगे? <clears throat> शुभम, शुभम ने पूछा what about statutory reserve, वो स्पेसिफिक रिजर्व होते हैं, मना कर दिया मैंने उसके अंदर। आ, शा-, शैविक बोल रहे हैं क्या हम net worth by assets minus liability ले सकते हैं? शैविक नहीं, असल में मैं बताऊंगा क्यों नहीं ले सकते, दो मिनट रुक जाओ, पहले ये बात का जवाब दे दो। तो मैंने कहा रिलायंस इंडस्ट्रीज की कोई सब्सिडरी है, वेरी स्मॉल सब्सिडरी, तो क्या इस पर अप्लाई होंगे? The answer is yes. बताओ क्यों अप्लाई होंगे, हम इंड एएस क्यों अप्लाई करेंगे? क्योंकि ये फैमिली का पार्ट है, ओके। लेकिन अगर मैं इसके अंदर से ये हटा दूं, अब अप्लाई होंगे क्या? अगर मैं आपसे कह दूं कि एक अनलिस्टेड कंपनी है, वेरी स्मॉल है और it is not a subsidiary, मैंने आपसे कहा कि बस ये वेरी स्मॉल है, तो क्या अब अप्लाई होंगे? The answer is no, अब ये अप्लाई नहीं होंगे। तो I hope आप मेरी बात समझ रहे हैं कि आप फैमिली वाला बात पॉइंट इग्नोर मत करना, फैमिली वाला पॉइंट तो ये है ही है। <clears throat> तो मैं फैमिली वाला पॉइंट इसके साथ बगल में लिखवा दूंगा आपको, अभी मैंने इसको नहीं लिखवाया है। इसके अलावा थर्ड पॉइंट पर लिखिएगा, real estate investment trusts and infrastructure investment trusts also apply Ind AS notified by SEBI. ये दो ट्रस्ट हैं जो सेबी ने कह रखा है इंड एएस लगाएंगे। इसका मतलब ये हो गया कि ये अगर कभी ये ट्रस्ट आपको दफ्तर में मिल जाए तो इन पर भी आपको अपने पास इंड एएस लगाने पड़ेंगे, याद रखिएगा। इसके अलावा central government has power to apply Ind AS on any body corporate. सरकार जिस बॉडी कॉर्पोरेट को कवर करना चाहे वो कवर कर सकती है। और वो जो पॉइंट मैंने दो तीन दफा बोला कि भाई इनके अंदर एक और भी पॉइंट है, तो वहां पर एक साथ में नोट लिख दें, <clears throat> नहीं है जगह तो आप इसके एंड में लिख दें note, in case of companies, जब भी आप कंपनीज की बात करेंगे always apply Ind AS to full family that is holding, subsidiary, associates और जॉइंट वेंचर, इन सब पर अप्लाई करेंगे। तो वो जो आप बोल रहे थे ना सब्सिडरी की सब्सिडरी, एसोसिएट की सब्सिडरी, मैं वो लिख नहीं रहा, वो आपकी क्वेरी थी, लेकिन अंडरस्टूड है कि मैं अपने पास सिर्फ इसकी बात करूंगा। बेटा जो जिनका नाम खाली ई है वो अपना प्लीज नाम ठीक कर लें, बोलने में बड़ी दिक्कत है ना, ई अब क्या नाम बोले उसके अंदर, तो अपना नाम तो आप ठीक लिख दें, बेशक पूरा असली नाम नहीं बताना चाहते तो कुछ भी लिख दें, ई फॉर एलिफेंट ऐसे कुछ भी लिख दें तो मुझसे बोलने में आसानी हो। तो मैंने कहा इन केस ऑफ कंपनीज आपको अपने पास हमेशा किस पर लगाने पड़ेंगे, इंड एएस सब पर लगाने पड़ेंगे, अपने पास पूरे के पूरे ग्रुप पर लगाने पड़ेंगे। तो I hope आपको ये आइडिया लग गया कि किन के ऊपर ये अप्लाई होता है। मैंने किसके ऊपर मना कर दिया, मैंने कहा बैंकों पर और इंश्योरेंस कंपनी पर छोड़ दीजिए, हम उस पर अप्लाई नहीं करना चाहते। अब मैं इसी के कंटिन्यूएशन में कुछ और लिखना चाहता हूं, तो यहां पर लिख सकता हूं क्या? इसी के कंटिन्यूएशन में कुछ और लिखना चाहता हूं, <clears throat> ठीक है ना। तो ये नोट हो सकता है आपने नीचे लिखा हो, तो मैंने नोट यहां लिख दिया। अब मैं आगे चल रहा हूं, ठीक है। तो प्लीज हम सिर्फ एप्लीकेशन की बात कर रहे हैं। Special cases number one, overseas subsidiary of Indian parent applying, चलो बस खाली इतना लिखता हूं पहले, overseas subsidiaries of Indian parent, तो यहां पर लिखें Indian parent applies Ind AS, और ये उसकी फॉरेन की सब्सिडरी है। अब मुझे ये बताओ क्या इस पर भी मैं सब्सिडरी को सब्सी बोल देता हूं, तो क्या फॉरेन सब्सिडरी पर इंड एएस अप्लाई होंगे? फटाफट से सोचो। अगर मैंने कहा कि इंडियन पेरेंट है और सब्सिडरी फॉरेन में है तो क्या उस पर अप्लाई होंगे? तो हमने कहा no, not applicable, but it will provide data as per Ind AS to parent for consolidation. कुछ समझ में आई बात कि इसका मतलब फॉरेन सब्सिडरी पर इंड एएस, उसे इंडिया के इंड एएस पर रिपोर्टिंग नहीं करनी है, पर वो अपने पास प्रोवाइड करेगी <clears throat> data जो एज पर इंड एएस होगा पेरेंट को, ताकि वो कंसोलिडेट कर पाए। चल सकते हैं आगे। ये हमारे पास एक स्पेशल सिचुएशन हो गई। और बात करते हैं, इसका उल्टा करके देखते हैं। Overseas Parent has Indian subsidiary. तो मैंने कहा कि अब हमारे पास फॉरेन में है पेरेंट और इंडियन है सब्सिडरी और ये अप्लाई कर रही है इंड एएस। अब बताओ जी इंड एएस कौन अप्लाई कर रहा है? ये इंडियन सब्सिडरी पर इंड एएस लग गए। भाई उसकी नेटवर्थ 250 करोड़ से ऊपर थी, इस पर इंड एएस लग गए। तो क्या फॉरेन के पेरेंट को इंड एएस लगाने पड़ेंगे? No, Ind AS not applicable. इसको फॉरेन के पेरेंट को इंडिया में रिपोर्ट ही नहीं करना, तो इसको इंड एएस लगाने की कोई आवश्यकता नहीं। हाँ, इंडियन सब्सिडरी अपने पास इंड एएस लगाती रहेगी, हमें उसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मुझे फटाफट से बताइए, यहां तक बात समझ में आई तो मैं इसका प्रिंट आउट ले लूं और प्रिंट आउट भी लेकर के आगे चल पड़ूं। <clears throat> हाँ, गौतम कह रहे हैं वो फॉरेन में आईएफआरएस लगाएगा, वो मैं टिप्पणी नहीं कर सकता कि फॉरेन में जिस देश में है वहां के लॉज क्या है, इसलिए हमने कहा वो इंड एएस नहीं लगाएगा, पर क्या लगाएगा वो उसकी समस्या है। ठीक है, हम स्पेशल केसेस कर रहे हैं और अभी तक हमने दो स्पेशल केसेस लिखे हैं, <clears throat> तो और भी स्पेशल केसेस लिखिए सभी बच्चे, और भी special case, special case number third लिखें, <clears throat> any company on which Ind AS are applicable has family member which is bank or insurance company. <clears throat> मुझे फटाफट से ये बताओ, बैंक और इंश्योरेंस कंपनी पर इंड एएस अप्लाई नहीं होते। भाई बैंकों पर और इंश्योरेंस कंपनी पे अभी तक इंडिया में इंड एएस अप्लाई नहीं हो रहे, पर कंपनी पे इंड एएस अप्लाई हो रहे हैं। तो मैंने आपसे कहा company has a subsidiary of bank और इंश्योरेंस। ठीक है जी, किसी कंपनी की सब्सिडरी है। <clears throat> हाँ, मैं सरोज एक बार बात करता हूं, आप निश्चिंत रहें। Company has a subsidiary of bank and insurance company. <clears throat> Ravi देख रहे हैं आप मैसेज?
तो कंपनी है a subsidiary of bank और इंश्योरेंस कंपनी। अब मुझे फटाफट से बताओ, this company applies Ind AS, तो टेक्निकली क्या बैंकों पर भी इंड एएस लगने चाहिए कि नहीं? जो हमने अभी तक चर्चा की है उसके मुताबिक आंसर दो भाई। अगर किसी कंपनी पे इंड एएस लग गए तो उसकी फैमिली में भी लग जाएंगे, तो फैमिली में बैंक है या फैमिली में इंश्योरेंस कंपनी है, तो अब इसका क्या होगा इसके अंदर? <clears throat> तो हमने कहा do not apply Ind AS, it will apply I GAAP, that is AS वालों को आई गैप भी बोलते हैं, एएस को आई गैप भी कहते हैं, ठीक है ना। <clears throat> तो it will apply I GAAP, ठीक। अब आप कहेंगे साहब ये तो बड़ा चक्कर पड़ जाएगा कि अब कंसोलिडेशन कैसे होगी। Bank and insurance company will provide data as per Ind AS to its parent for consolidation purpose. Oh my God, क्या कुछ दिमाग में गया? यानी इन्हें रिपोर्ट तो आई गैप के हिसाब से करनी है, पर कंसोलिडेशन क्योंकि इसने करनी है, उसकी सब्सिडरी है, इसने कंसोलिडेट करना है, तो ये necessary data as per Ind AS इन्हें प्रोवाइड कराएगा एज पर इंड एएस, तो तभी बात बनेगी, बट नॉट एप्लीकेबल। हाँ, प्रणव कह रहे हैं कि बट नॉट, इन पर तो अप्लाई नहीं होते, तो अब इनको अपने पास रखने पड़ेंगे ऐसे अकाउंटेंट और ऐसे व्यक्ति जो इनके पास अपने ये सारा डेटा एज पर इंड एएस भी बनाकर रखेंगे, पब्लिकली नहीं आएगा वो। ओके प्रणव, वो डेटा पब्लिकली नहीं आएगा, वो अपने पास इंटरनल एक्सेल शीट पे सब चीजें बनाएंगे और वो उठाकर इनके साथ शेयर करेंगे ताकि ये कंसोलिडेट करें। तो इसका मतलब ये एक सिचुएशन थी जो कि आपको पता होनी चाहिए थी। मैं इसी में ही एक केस और बनाऊंगा। बैंक और insurance company has a subsidiary which is required to apply Ind AS. क्या आपको मेरी बात समझ में आई कि सब्सिडरी है जिसको इंड एएस लगाने हैं? वैसे बताओ सब्सिडरी पे इंड एएस कैसे, किस कारण से अप्लाई होंगे? अमन ने कहा क्या वो डेटा रिलायबल होगा? भाई साहब ऑडिटर भी फंसे हुए हैं, ऑडिटर को भी ये सब चेक करना है, ठीक है, वो साइन कर रहा है, अपनी डिग्री दांव पे लगा रहा है। तो आपको ये मैंने पहले भी बताया कि जो आपके स्टैंडर्ड्स हैं वो खाली कंपनी पे अप्लाई नहीं होते, company as well as auditor पर अप्लाई होते हैं। तो जो आदमी साइन कर रहा है वो ये नहीं कह सकता मुझे पता नहीं चला। ओके, तो <clears throat> एक बच्चे ने कहा बेटर है अगर ऐसी कंपनीज इंड एएस ही कर दे तो। नहीं ना, असल में प्रॉब्लम है, अगर मान लीजिए ऐसा कर देंगे तो आपके आधे बैंकों में प्रॉब्लम है। आपको पता है उनके एनपीएस की लेवल, ये जो इंड एएस है ना, इनका अपना एनपीए निकालने का लेवल है। इमेजिन करें तुम अभी तक सारे के सारे एनपीए कैसे निकालते रहे? बैंकिंग के हिसाब से निकालते ना। आरबीआई ने क्या बोला, एनपीए के लिए 90 दिन देखो, उसके हिसाब से निकालते रहे। इंड एएस आपको कहता है 30 दिन के हिसाब से एनपीए चेक करो, तो आपके तो आधे बैंक उसके अंदर प्रोविजनिंग में फंस जाएंगे। समझ में आ रही है द प्रॉब्लम? तो बैंकों पर हम अब बिल्कुल इंड एएस नहीं लगा रहे, क्योंकि उनको लगाते ही उनके हालात थर थर कांपेंगे और हमारे देश की इकोनॉमिक कंडीशन खराब चल रही है ड्यू टू कोविड। इसलिए हम लोग अपने पास उनको भी कह रहे हैं नहीं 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 कोविड है भैया रहने दो, तुम 90 दिन वाला ही सिस्टम फॉलो करो। That is the problem, you understand. ठीक है। <clears throat> अब हम बात कर रहे हैं इसकी कि बैंक की कोई सब्सिडरी है जिसको इंड एएस अप्लाई करना है। अब हम क्या करेंगे? <clears throat> तो पहले बताओ बैंक और इंश्योरेंस कंपनी क्या अप्लाई करेंगे, फटाफट से बताओ। अप्लाई आई गैप। बैंक और इंश्योरेंस कंपनी क्या अप्लाई करने वाले हैं? आई गैप। और ये क्या अप्लाई करने वाली है? Apply Ind AS. बट अब प्रॉब्लम आ गई कि साहब इनकी कंसोलिडेशन कैसे करेंगे। फिर इसलिए <clears throat> such subsidiary will provide data as per I GAAP to parent for consolidation. अच्छा, मैंने आपको एक बात कही, ये सब्सिडरी सब्सिडरी, क्या ये खाली सब्सिडरी सब्सिडरी हो सकती है कि ये एसोसिएट और जॉइंट वेंचर भी हो सकता है? It can be associate, it can be joint venture. मैंने खाली एग्जांपल के रूप में बोला, ऊपर मैंने यहां पर बोला है फैमिली मेंबर, ओके, इसका मतलब ये कि आपको अपने पास ये फैमिली मेंबर की बात चल रही है तो यहां एसोसिएट भी हो सकती है। तो ये डेटा किसके हिसाब से प्रोवाइड करेगा बताओ? ये डेटा आई गैप के हिसाब से इसे प्रोवाइड करेगा ताकि बैंक अपने पास कंसोलिडेशन कर सकें। क्या आपको ये स्पेशल सिचुएशंस भी समझ में आ रही हैं कि हमको अगर कोई पूछे तो आपको आइडिया होना चाहिए कि किसमें क्या रूल्स हैं। <clears throat> अब बारी आती है, <clears throat> ये पॉइंट नंबर कौन सा था बेटा, मैंने रब कर दिया, उसका पॉइंट नंबर देखना एक बार। पॉइंट नंबर मैंने यहां पर कुछ कंटिन्यूएशन में चल रहा होगा ना। सब्सिडरी पे आई गैप कैसे लगेगा? सब्सिडरी पे आई गैप थोड़ा लगाया, सब्सिडरी इंड एएस लगाएगी और आई गैप का डेटा प्रस्तुत करेगी पेरेंट को और पेरेंट उसे कंसोलिडेट करेगा। ओके गौतम, <clears throat> तो पॉइंट नंबर, अब मेरे पास ना ये वाला पॉइंट नहीं, मेन पॉइंट आना है। मैं स्पेशल केस खत्म कर दिए तो ये थर्ड के बाद फोर्थ वाला नहीं, अब मुझे बड़ा पॉइंट बताना है, गोले वाला।
तो पांचवा पॉइंट, ठीक है, पहले रोमन वाली नंबरिंग चल रही थी ना, तो अब मैंने आपसे कहा पांचवा नंबर। <clears throat> अब बारी आ गई एप्लीकेशन ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, यानी आई गैप। कि आई गैप के अंदर हम अगर हम बात करें तो आई गैप में क्या है, इसमें कितने तरह की ऑर्गेनाइजेशंस बचती हैं, मुझे फटाफट से बताओ। <clears throat> तो एक हो गई कंपनीज, कुछ कंपनीज बच जाएंगी और कुछ नॉन कंपनीज बच जाएंगी, कुछ कंपनीज बन जाएंगी और कुछ नॉन कंपनीज हो जाएंगी, ठीक है ना, <clears throat> नॉन कंपनीज। तो हम ये कंपनीज क्या अप्लाई करती हैं, ये अप्लाई करती हैं apply company accounting standard rules 2006। ये क्या अप्लाई करती हैं, कंपनी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रूल्स 2006। और नॉन कंपनीज क्या फॉलो करती हैं, ICAI requirement on accounting standards. मैं आपको बताना चाहता हूं, on 23 June 2021 these rules have been amended. Now we, we will apply company AS rules 2021। तो जो आपने पढ़ा था 2006 2006 वो बदल गए, उसके अंदर हमारे पास 2021 आ गए। हालांकि हमारे लिए रेलेवेंट नहीं है because they are not in our course, okay. और वैसे ही ऑन 18 मार्च 2021 these requirements were changed. मुझे फटाफट से बताना जरा, आईसीआई के अंदर जब आप छोटे बच्चे थे तो इसमें वैसे कितना होता था, फॉर योर नॉलेज पूछ रहा हूं जरा, मुझे बताओ इसके अंदर क्या आप लेवल वन बोलते थे, एक लेवल वन है, पता नहीं इसके आगे क्या क्या था, इसमें कितना कितने लेवल की एंटिटीज होती थी मैं भूल गया। नॉन कंपनी में एएस अप्लाई करते थे तो लेवल देखते थे कि लेवल वन टू थ्री कौन कौन है, तो किसी को भी याद नहीं आ रहा इसके अंदर। कल्पेश ने कहा है कि सर तीन होते थे, तो कल्पेश अब मैं बोल रहा हूं कि अब चार होते हैं, लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री और नया एक और भी लेवल आ गया लेवल चार। क्या बदल गया इसके अंदर? The answer is yes. Again मेरे को ये चाहिए नहीं है, बट मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये आपके लिए नॉट एप्लीकेबल है।
नॉट एप्लीकेबल है, but I will make small PDF and share for your knowledge. चाहिए नहीं है, पर मैं आपको एक छोटा पीडीएफ बना करके आपको शेयर कर दूंगा। ये शेयर कहां होगा? ऑन एलएमएस। तो एलएमएस पर ये मैं शेयर कर दूंगा, आप उसको वहां पर जाकर के पढ़ सकते हैं। क्या ये एग्जाम के लिए रेलेवेंट है? तो यहां लिख दें नॉट रिक्वायर्ड फॉर एग्जाम, क्योंकि आपके लिए ये कोर्स में ही नहीं है। वैसे तो मैं आपको यह भी ना कहता कि पीडीएफ शेयर कर दूंगा, क्योंकि अभी भी अमेंड हो गया है, तो आपको वैसे जनरल आइडिया होना चाहिए कि क्या अमेंडमेंट आ गई है, इसलिए मैं आपके साथ ये शेयर करूंगा। ओके, तो मुझे फटाफट से ये बताओ, <clears throat> अगर मैं आपसे ये पूछूं कि किस पर क्या अप्लाई करता है, <clears throat> तो मैं उसे एक बार शॉर्ट में समराइज कर दूं आपके लिए, ओनली शॉर्ट में, ठीक है, कि आपसे कोई पूछ भी ले कि भाई किस कंपनी पर क्या अप्लाई करता है, <clears throat> तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आपने चेक करना है कि इंड एएस अप्लाई होगा कि नहीं होगा। तो चेक करें, is it bank, insurance company, जवाब मिलता है यस या जवाब मिलता है नो। फटाफट से बताओ, बैंक इंश्योरेंस कंपनी कहां चले गए? जैसे मैंने बोला बैंक है इंश्योरेंस कंपनी है, आपने कहा हां, तो मैं क्या करूंगा, अप्लाई एएस। हम अप्लाई करेंगे अपने पास एएस, ठीक है ना। और इसके अंदर नो एग्जम्पशन और रिलैक्सेशन, इसमें कोई एग्जम्पशन और रिलैक्सेशन नहीं है। अप्लाई एएस, कौन कौन से एएस, एक से लेकर उनतीस तक एक्सेप्ट, आठवां और छठा एग्जिस्ट नहीं करते हैं इसलिए उसको छोड़ दो, आठवां और छठा एग्जिस्ट नहीं करते हैं उनको हटा दो। जैसे ही अब मैंने कहा नो, तो आप क्या करेंगे, <clears throat> अब चेक करेंगे कि ये लिस्टेड कंपनी है, company in process of listing है, या अनलिस्टेड कंपनी जिसकी net worth more than equal to 250 crore है, या ये रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है, या ये इन्वेस्टमेंट इन्वेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है। जवाब मिलता है यस, इनमें से कोई भी केस है। And family member, when I say family, family का मतलब है holding, subsidiary, associate and joint venture, ठीक है ना, फैमिली भी साथ में है। अगर जवाब मिलता है हां, तो आप बताइए क्या अप्लाई करेंगे? आप अप्लाई करेंगे इंड एएस, आप उस पर अप्लाई करेंगे इंड एएस, ठीक है। तो यानी कि सारे के सारे इंड एएस अप्लाई होंगे इन दिस सिचुएशंस। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके लिए कितने इंड एएस हैं जो आपके लिए रेलेवेंट हैं। टोटल 35 इंड एएस हैं। कितने इंड एएस हैं? 35। वैसे कुल कितने हैं? 40, लेकिन आपके लिए एग्जाम के लिए कितने हैं? फॉर एग्जाम्स 35 इंड एएस हैं। तो you are going to do 35 Ind AS in our classes, और उसी पे आपको इतना टाइम लगेगा। 35 इंड एएस है तथा एक कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क है ऑन इंड एएस। इसमें से भी 4 नंबर का सवाल आपको एक बार इंस्टीट्यूट ने पूछा हुआ है, इसलिए मैं इसकी बात कर रहा हूं। तो आपको ये दो चीजें अप्लाई करनी पड़ेंगी। Sir what is conceptual framework? ये तो नाम पहली बार सुना हमने, ये क्या है? कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क क्या होता है? कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क होता है कि जिन जगहों पर इंड एएस साइलेंट है वहां पर हम कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क से अपना सॉल्यूशन निकालते हैं। ओके, तो इसका मतलब आप समझ लीजिए कि 35 के बाद भी अगर कुछ कमी रह जाती है तो हमारे को कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क अपना एक पैटर्न देता है कि आप कैसे सोचेंगे जिससे आपका सब काम बने। तो हम बोलते हैं कि इन पर अप्लाई हो जाएंगे इंड एएस, ठीक है ना। अगर मान लो ऐसा कुछ है, ये हम चेक किस दिन करते हैं? हम अप-, अपने पास जब चेक करते हैं लिस्टेड कंपनी, या चेक करते हैं कंपनी प्रोसेस ऑफ लिस्टिंग, या चेक करते हैं नेटवर्थ, ये चेक किस दिन करते हैं? ये चेक करते हैं on thirty first March of last year. हम 31 मार्च ऑफ लास्ट ईयर चेक करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो 31 मार्च 2021 को मेरी नेटवर्थ जो थी वो 250 करोड़ या उससे ज्यादा थी, तो मुझ पे इंड एएस कब से अप्लाई हो जाएंगे? मुझे, मुझ पर इंड एएस अप्लाई हो जाएंगे 1/4/2021 से इंड एएस अप्लाई हो जाएंगे। ओके, वैसे ही मैं आपसे बोलता हूं, मान लीजिए मैं <clears throat> 30 मार्च 2021 को अनलिस्टेड था, 31 मार्च 2021 को मैं लिस्टेड हो गया, और अब बताओ मेरे पे इंड एएस कब से अप्लाई होंगे? फटाफट से बताओ <clears throat> मेरे पे इंड एएस कब से अप्लाई होंगे? जैसे ही आपने, आपने 30 मार्च तो देखनी नहीं है ना, आपके लिए तो क्या कौन सी डेट है, आपके लिए तो 31 मार्च है। तो आप क्या करेंगे, 1/4/2021 को आप इंड एएस अप्लाई कर देंगे। मैं एक और बात करना चाहता हूं कि 30 मार्च को आप लिस्टेड थे, और आपने डी लिस्टिंग की अप्लाई कर रखी थी और यहां पर आप अनलिस्टेड हो गए। मुझे फटाफट से बताइए <clears throat> अब क्या होगा? आप 31 और आपकी नेटवर्थ भी 250 करोड़ के बराबर या उससे कम, कम ही है, तो मुझे बताइए अब आप क्या करेंगे? अब आप अपने पास आई गैप अप्लाई करेंगे। Now you will apply I gap, फिर आपके लिए आई ए एस जो है वो वाले अप्लाई करने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि आप अपने पास इस तरह से 31 मार्च को चेक करते हैं। एक बात और बताना चाहता हूं, <clears throat> वो भी नोट करके लिख लो। Once Ind AS are applied, then entity cannot revoke its application. मुझे एक बात बताओ, मेरी कंपनी लिस्टेड थी, मैंने इंड एएस लगा दिए, अगले साल वो अनलिस्ट हो गई और छोटी कंपनी है, क्या मैं वापस एएस पर आ सकता हूं? फटाफट से बताइए। मेरी कंपनी पे इंड एएस अप्लाई हो रहे थे और मैंने अपने पास अब अपनी कंपनी को अनलिस्ट करा लिया और अब मेरी कंपनी वैसे भी बड़ी छोटी है, क्या मैं वापस से कभी आ पाऊंगा? The answer is no. आप एक बार अगर वंस इंड एएस आर अप्लाइड, आप कभी भी उसको कैन नॉट रिवोक, अब आप उसकी एप्लीकेशन रिवोक नहीं कर सकते, आप वापस लौट के नहीं जा सकते हैं। अगर आपने मुझे जवाब दिया नो कि ये कंपनी इसमें भी नहीं है, तो फिर आप क्या चेक करते हैं? फिर आप चेक करते हैं कि आप कंपनी है या नॉन कंपनी है। कंपनियों में दो कंपनियां होती हैं, एक होती है नॉन एसएमसी, नॉन एसएमसी को बोलते हैं non small and medium company, और एक होती है एसएमसी, एसएमसी होती है small and medium company. Non SMC को क्या फुल आई गैप लगाना पड़ता है? What is I gap? एक से लेके उनतीस तक, बीच में जो एक्सेप्शन है बता रखी है, एक से लेके उनतीस तक। तथा इनके लिए भी क्या कोई फ्रेमवर्क होता है? मुझे फटाफट से बताओ, क्या आप इंटरमीडिएट में कोई पढ़ कर आए? यहां बोला कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क, नोटिस कर रहे हैं डिफरेंस? यहां बोला कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क, यहां बोल रहा हूं फ्रेमवर्क ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। क्या ये यहां पर भी अप्लाई होता है? क्या आपने पढ़ा हुआ है framework of accounting standards? Sir हम पढ़कर आए हैं, ये पढ़कर आपने इंटर में एग्जाम भी दिया था इसका, ठीक है। तो यानी यहां पर आपको फुल आई गैप लगाना पड़ता है। इंपॉर्टेंस में किस पर एम्फेसाइज कर रहा हूं? फुल पर। सारे के सारे आपको अपने पास आई गैप लगाने पड़ते हैं। जहां पर हम अपने पास बोलते हैं एसएमसी है, वहां पर आपको एग्जम्पशन अवेलेबल है।
कौन कौन से स्टैंडर्ड है? स्टैंडर्ड 15 है, 17 है, 20 है, 28 है, 29 में आपको पार्शियल एग्जम्पशन है। ये वैसे आपके एग्जाम के लिए रेलेवेंट नहीं है, मैंने फिर भी हल्का सा बता दिया। <clears throat> हाँ, प्रणव कह रहा है आई गैप और एएस एग्जैक्टली सेम है। हाँ बेटा प्रणव, असल में इंड एएस और एएस वर्ड ना बड़े कॉमन से हैं, तो हमने बोलचाल की भाषा में आई गैप का इस्तेमाल किया और यही वर्ड इंस्टीट्यूट भी इस्तेमाल करता है आई गैप। तो when I से आई गैप, आई गैप मतलब इंटरमीडिएट वाले स्टैंडर्ड, ओके। आई से तुम ये समझ लो इंटरमीडिएट वाले स्टैंडर्ड। हालांकि आई गैप का मतलब है Indian generally accepted accounting principles, okay Pranav. तो वैसे ही इसके अंदर भी हमारे पास लेवल है, बताओ कितने लेवल है? लेवल 1 2 3 4। इनको अप्लाई करना पड़ता है फुल आई गैप। इनको क्या अप्लाई करना पड़ता है? Full. When I से फुल आई गैप मतलब ऑल, 1 से लेकर 29 तक सब अप्लाई करना पड़ता है। और इन पर हमारे पास एग्जम्पशंस एंड रिलैक्सेशंस हैं। बाकी वो मेरे चूंकि कोर्स का पार्ट नहीं है तो मैं उसकी लिस्ट आपको मैं प्रिंट आउट दे दूंगा कि किस पर कौन कौन से स्टैंडर्ड लगते हैं कौन से नहीं। तो दिस इज द क्रक्स कि किन पर इंड एएस अप्लाई होंगे और किन पर इंड एएस नहीं होंगे। हमने उसको बता दिया इंड एएस क्या होते हैं, इंड एएस का डिफरेंस क्या होता है, किस पर अप्लाई होते हैं, किस पर अप्लाई नहीं होते। तो ये मेरे पास एक शॉर्ट सा टॉपिक था। <clears throat> तो आज हमने अपने पास, चूंकि आपको पहली क्लास में सिर्फ मिलना था, बताना भी था कि साहब हमारे पास इंड एएस क्या होते हैं, इंड एएस कैसे आई, उनकी हिस्ट्री क्या है। और चूंकि पहली क्लास में आमतौर पे स्टूडेंट्स के कहीं ना कहीं टेक्निकल चैलेंज चलते रहते हैं, मैं देख रहा हूं बहुत सारे बच्चों के टेक्निकल चैलेंज चल भी रहे हैं। <clears throat> तो हमारी टीम सैटरडे और संडे दोनों दिन आपकी सहायता करेगी। जिन जिन बच्चों को चैलेंजेस आ रहे थे वो अपने पास एक बार, क्योंकि क्या होता है ना, पहले वो लोग <clears throat> इन्फॉर्म नहीं करते हैं तो लास्ट मोमेंट पर अचानक हमारी टीम को दबाव आ जाता है। तो आई होप आप अपने पास विद इन 2 डेज अपनी सारी चीजें ठीक कर लेंगे और हम अगली क्लास यानी मंडे से जब मिलेंगे तो मंडे को हम लोग अपने पास इस नए टॉपिक के साथ स्टार्ट करेंगे। हमारा नया टॉपिक कौन सा होगा? नया टॉपिक होगा शेड्यूल 3। हम इंड एएस का शेड्यूल 3 पढ़ेंगे कि इंड एएस की बैलेंस शीट कैसी होगी, इंड एएस का प्रॉफिट एंड लॉस कैसा होगा। जब मेरा इंड एएस 3 खत्म हो जाएगा तो मैं पढ़ूंगा एक और इंड एएस जिसका नंबर होगा इंड एएस 1। फिर मैं आपको कराऊंगा इंड एएस 116 और 115। ओके, इतना करने के बाद हम आपको विराम दे देंगे और हम बोलेंगे यहां रुक जाओ, और आपको फिर एक हमारे गूगल ड्राइव में रिकॉर्डेड टॉपिक है कंसोलिडेशन का, आपको हम बोलेंगे कंसोलिडेशन पढ़ो वहां पर, ठीक है। तो मैं अपना बेस यहां बना चुका हूंगा। फिर आप अपने पास कौन सा बैलेंस शीट बता दी, सारे फॉर्मेट्स बता दिए। फिर हम अपने पास बैलेंस शीट के बाद आपको बोलेंगे अब तुम अपने पास क्या करो, कंसोलिडेशन करो। तो आपको हम उसके लिए तकरीबन 40 क्लासेस है, तो हम आपको उसके लिए 40 दिन देंगे, तो आपको रोजाना वो करना है। फिर उसका हम क्वेरी सेशन लगाएंगे और फिर हमारा लाइव सेशंस दोबारा स्टार्ट हो जाएंगे, और वो जो लाइव सेशन हमारे चलेंगे वो फिर ऑलमोस्ट अदर देन एक आधा टॉपिक छोड़ के बाकी सारी क्लासेस लाइव होंगी आपकी, ठीक है ना। कंसोलिडेशन के अलावा और फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के अलावा बाकी सारे टॉपिक लाइव होंगे उसके अंदर। इसका फिर भी डिटेल प्लान जो है वो आपको बहुत जल्द भेज देंगे, ठीक है। आ, गार्गी पूछ, कुणाल पूछ रहे हैं क्या कंसोलिडेशन इंटर वाला है? बिल्कुल भी इंटर वाला नहीं है, बिल्कुल भी इंटर वाला नहीं है, तभी तो आपको समय देंगे उसको करने के लिए। <clears throat> गार्गी पूछ रहे हैं क्वेरी सेशन का टाइमिंग क्या होगा? यही होगा रोज सुबह साढ़े छह बजे, ठीक है ना। मतलब हम जब भी मिलेंगे साढ़े छह बजे मिलेंगे और आपको उसकी पूरी जानकारी देंगे कि इस दिन क्वेरी सेशन आ रहा है इस टॉपिक का, तब तक आप कंप्लीट करें। देखो लाइव क्लास के अंदर गूगल ड्राइव का सबसे बड़ा फायदा ये हो सकता है कि आमतौर पे गूगल ड्राइव पे बच्चे का ना मन नहीं कर रहा होता पढ़ने का, तो हम आपको नियमित टाइम देंगे और बोलेंगे अब आप क्वेरीज के लिए हमारे पास आओ। तो अगर आप प्रॉपरली घर से पढ़ लेंगे तो क्वेरी सेशन अटेंड करेंगे तो टॉपिक प्रॉपरली पैकअप होगा। और अगर मान लीजिए आप लाइव सेशन करना ही नहीं चाहते तो आपका अपना प्लान चल रहा होगा, फिर अपने हिसाब से पढ़ रहे होंगे, तो अच्छी बात है आप उसको अच्छे से प्लान करें तो अच्छी बात है, लेकिन कई बार मैं जानता हूं कि बच्चे अच्छे से प्लान नहीं कर पाते हैं, इसलिए प्रॉब्लम होती है उनको। Listed company dealing in any security, नहीं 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 प्रणव बेटा, हमने कहा हमने अपनी कंपनी की लिस्टिंग करा रखी है, हमारा शेयर लिस्टेड है, हमारा डिबेंचर लिस्टेड है, हम डील कर रहे हैं लिस्टेड स्क्रिप्ट में, ये नहीं बोल रहा। मान लो मैं रिलायंस के शेयर खरीदने बेचने का धंधा करता हूं तो मैं इसमें कवर नहीं होऊंगा। मेरे शेयर्स या मेरे डिबेंचर या मेरे बॉन्ड लिस्टेड अगर है तो मुझ पे इंड एएस लगेंगे, ठीक है ना। <clears throat> तो आज आ, रवि ने कहा है क्या इंटर वाला कंसोलिडेशन रिवाइज करना? रवि बिल्कुल भी नहीं, आप सिर्फ और सिर्फ जितना मैं क्लास में पढ़ाऊंगा उतना करना है और गारंटीड है कि पेपर उसमें से मिलेगा आपको। आपको कुछ नहीं और पढ़ना, कोई बेस पुराना नहीं कि इंटर का, जहां मुझे कुछ चाहिए होगा मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा, हालांकि मुझे कहीं भी नहीं चाहिए होगा, ठीक है ना। तो हम अपने हिसाब से काम करेंगे। <clears throat> ऋषिका पूछ रहे हैं आज के क्लास में कौन सा रेलेवेंट है एग्जाम में? तो ऋषिका ये एग्जाम में स्पेसिफिक क्वेश्चन नहीं आ सकता आपको कि हिस्ट्री बताओ या इंड एएस किस पर लगता है ये बताओ, बट ये मुझे इसलिए चाहिए क्योंकि मेरी आने वाली चर्चाओं में जब मैं बोलूंगा इस कंपनी में इस डेट को इंड एएस लगता है तो आप कहें हैं ये कब कैसे होगा, तो आज की क्लास मेरे पास आने वाली क्लासेस की एक फाउंडेशन बन जाती है, ठीक है ना। <clears throat> शुभांगी मैं अभी एक बार चेक करता हूं अपनी टीम से कि आपके यहां क्यों प्रॉब्लम आ रही है। हाँ अमन, कंसोलिडेशन ही बिजनेस कॉम्बिनेशन है, बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन एक ही है। <clears throat> और हाँ बिल्कुल अंकित, आप हमारे साथ लाइव क्लास चल रहा है, सिर्फ कौन कौन से क्लासेस हमारे पास ऐसी हैं जो आपकी गूगल ड्राइव पर करनी जरूरी है। सिर्फ इंड एएस दो सात चौबीस तैतीस business combination and financial instrument, rest all is live.
ठीक है ना। तो आप अपनी किताब में देख लें, सिर्फ चार इंड एएस ये हैं, एक चैप्टर बिजनेस कॉम्बिनेशन, एक चैप्टर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, बाकी ऑल लाइव है। तो आपको हम अपने पास क्या करेंगे, आपको हम पहले तो <clears throat> स्टार्ट कराएंगे, फिर आप स्टार्टिंग के साथ साथ ये कर पाए इसके लिए हम आपको इसका टाइम दे देंगे, फिर उसके बाद मैं आपके साथ दोबारा लाइव आ जाऊंगा और पूरा का पूरा लाइव कंटिन्यू करता रहूंगा टिल एंड। ओके, एंड तक हम लाइव चलेंगे उसके अंदर। चलिए <clears throat> तो आज हम अपने पास यहीं तक बात करेंगे। गौतम कह रहे हैं एसोसिएट भी फैमिली मेंबर है, द आंसर इज यस। एक बच्चे ने पूछा है सर साउंड और वीडियो में सिंक नहीं हो रहा है। वो साउंड और वीडियो में सिंक की कई बार प्रॉब्लम आती है, क्योंकि क्या होता है इंटरनेट कहीं पर भी हमारे एंड पर अचानक फ्लक्चुएट कर जाता है, रास्ते में कहीं फ्लक्चुएट कर जाता है, कहीं सर्वर टू सर्वर या आपके एंड पे हो जाता है, तो ये दोनों में मिसमैच आ जाता है, बट ये अपने आप ठीक हो जाता है विद इन फ्यू सेकेंड्स और फ्यू मिनट्स, तो घबराने की कोई बात नहीं है। इंड एएस रिवोक नहीं हो सकता, फिर प्रीवियस एग्जाम्पल में आई गैप कैसे आएंगे फर्स्ट अप्रैल से। विकास ने पूछा <clears throat> कि सर इस केस में पुराने वाले में आपने ऐसे कैसे कहा कि जब इंड एएस रिवोक नहीं हो सकता। <clears throat> यहां तक हम लिस्टेड थे पर हमने अभी तक अपने पास एएस लगा रहे थे, इसका मतलब हम लिस्टेड हुए थे, हम एएस लगा रहे थे। अब आप बोलेंगे ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि हो सकता है हम 24 जून 2000 <clears throat> को भी अनलिस्टेड थे, तो इसी साल हमने लिस्ट कराया और अनलिस्ट भी करा लिया, तो हम एएस में ही चल रहे थे और एएस में ही पूरा साल रहे। तो अब हमारे पास अभी भी एएस में ही चलेंगे क्योंकि एक तारीख है। बट अगर मान लीजिए आपने एक पर्टिकुलर ईयर में आई गैप हटा करके इंड एएस लगा दिया, मान लो इस, इस साल में due to the previous year, क्योंकि प्रीवियस ईयर में आप लिस्टेड थे, इस वजह से आप पर इंड एएस अप्लाई हो गए, तो फिर सोचना बेकार है, फिर तो आप दोबारा लौट के नहीं आ पाएंगे। कीर्ति ने कहा है पार्टनरशिप फर्म पे क्या होगा। <clears throat> बताओ भाई, <clears throat> पार्टनरशिप फर्म ये तो है नहीं है, फिर चेक करें पार्टनरशिप फर्म ये भी नहीं है, इसमें नहीं है, तो पार्टनरशिप फर्म इसमें आ गई, उसमें कंपनी भी नहीं है तो पार्टनरशिप फर्म इसमें आ गई, तो पार्टनरशिप फर्म पर ये अप्लाई होगा। या तो पूरे के पूरे स्टैंडर्ड्स लगाएंगे या कुछ हो सकता है उनको एग्जम्पशंस या रिलैक्सेशंस हो। कीर्ति इसी से मिलती जुलती बात बोलता हूं, एलएलपी पर क्या होगा। तो एलएलपी की अगर हम बात करें तो LLP are considered to be companies, और हम उसके कंटेक्स्ट में अगर वो एलएलपी बड़ी बड़ी है, 250 करोड़ से ऊपर वाली है तो इसमें आएंगी, और अगर वो एलएलपी छोटी है तो कंपनीज में आएंगी, वो नॉन कंपनीज में नहीं आएंगी। ठीक है, हम सब्सिडरी कंपनी है <clears throat> इन एच लिमिटेड, हमारी होल्डिंग कंपनी भी है और सब्सिडरी कंपनी है in B and C, it is applicable on B. हम सब्सिडरी कंपनी है एच लिमिटेड, ए लिमिटेड, ये एच और ए दोनों लिखा आपने। <clears throat> गार्गी मुझे शॉर्ट में बताओ, मैं कंपनीज आपने उसमें जो नाम लिखे हैं आई कैन नॉट आइडेंटिफाई कि आप किसकी बात कर रहे हैं। मतलब आप ये कह रहे हैं एक सब्सिडरी दो पेरेंट की एक सब्सिडरी हो सकती है, अगर ऐसा कह रहे हैं तो ऐसा नहीं हो सकता। <clears throat> अगर एक सब्सिडरी है तो उसका एक ही पेरेंट होगा, ऐसा नहीं हो सकता कि उसके दो पेरेंट हो जाएं। तो स्टिल मैं आपकी बात जितनी समझ पाया मैंने उसका आंसर दिया। When a company applies for listing, shall it file the financial statements as per Ind AS? The answer is no. Vishesh, the moment board of director resolution pass कराते हैं कि हम अपने पास Ind AS, हम अपने पास लिस्ट करा लेंगे, तो company is in the process of listing. जैसे ही company in process of listing है और वो 31 मार्च आ गई, इंपॉर्टेंट डेट तो 31 मार्च हो गई ना, बीच में कभी होता रहे मुझे फर्क नहीं पड़ता, 31 मार्च आ गई तो अब अगले ही दिन तुम पे क्या लग गए Ind AS, चाहे तुम बाद में लिस्ट कराओ कि ना कराओ। और आपने कहा अपने आप को लिस्ट कराने के लिए कौन से फाइनेंशियल स्टेटमेंट देने पड़ते हैं, तो वो सेबी है। तो सेबी हमसे जो मांगता है हमारे स्टैंडर्ड स्टेटमेंट्स मांगता है जो हमने ऑलरेडी पब्लिश किए हैं, which were all as per AS, therefore there is no problem in that. Ind AS voluntary reporting कोई भी कंपनी कर सकती है, द आंसर इज यस. कोई भी कंपनी वॉलेंटरी Ind AS लगा सकती है लेकिन रिवोक नहीं कर सकती। एक बार Ind AS लग गए तो रिवोक नहीं हो सकती है, ठीक है। <clears throat> आ, कीर्ति कह रहे हैं अगर Ind AS वाली कंपनी पार्टनर है, अगर कंपनी पार्टनर है हमारी पार्टनरशिप फर्म में, उस केस में क्या होगा? उनका कहना है कि अगर मान लीजिए कोई कंपनी ही है जो कि हमारा पार्टनर है, उसे हम जॉइंट वेंचर बोलते हैं, जिसे आप पार्टनरशिप बोल रहे हैं ना, हम उसे जॉइंट वेंचर बोलते हैं। तो आपका सवाल यह है कि अगर हमारा एक पार्टनर जो है वो हमारा जॉइंट वेंचर है तो क्या उसमें कवर होगा? The answer is no. हमारी जॉइंट वेंचर्स पर यह स्टैंडर्ड अप्लाई होता है। इसका मतलब जहां जहां पर भी हमने जॉइंट वेंचर्स खोल रखे हैं, रिलायंस इंडस्ट्रीज ने अपना एक जॉइंट वेंचर कंपनी बना रखी है, उसमें और लोग भी हैं, उस पर अप्लाई होगा, ओके। लेकिन उनके अंदर जो पार्टनर्स हैं उनकी बात नहीं कर रहा मैं अपने पास। <clears throat> We are subsidiary and our holding has more sub, our holding company has more subsidiaries. Ind AS is applicable to us as a result of which it... हाँ बिल्कुल, गार्गी ने जो आप बात कही है मुझे समझ में आ गई। गार्गी का क्या कहना है, वो कह रहे हैं कि सर मान लीजिए एक कंपनी है, <clears throat> उसकी एक S one, S two, S three, S four subsidiary है, इस पर अगर Ind AS अप्लाई हो गए तो उनका कहना है इसका मतलब एच पर भी अप्लाई होंगे, द आंसर इज यस. इसका मतलब S two, S three, S four पर भी अप्लाई होंगे, द आंसर इज यस. जब मैंने कहा पूरे परिवार पे अप्लाई होंगे तो रूट बनाने की गार्गी आवश्यकता नहीं पड़ेगी हमको कि हम कहें यहां से यहां, यहां से यहां, पूरे परिवार पर ही अप्लाई हो जाएंगे, उस ग्रुप पर अप्लाई हो जाएंगे, ठीक है। इसका अंदर द मोमेंट आप होल्डिंग बोलेंगे कि होल्डिंग पर आ गए तो होल्डिंग का मतलब है कि everyone in the company group सारे के सारे कवर हो जाएंगे, ठीक है ना।
ऋषिका, अभी बेहतर है कि अभी आप कोई भी रिकॉर्डेड टॉपिक स्टार्ट ना करें जब तक मैं शेड्यूल थ्री पूरा नहीं कर देता, ओके? क्योंकि शेड्यूल थ्री में कुछ अमेंडमेंट्स हैं, आई वांट कि वो डिस्कस करके फिर आप टॉपिक करें। इसीलिए शायद हमने टीम को मना किया था कि गूगल ड्राइव पर कंटेंट ना डालें। आई एम नॉट श्योर आपको डाला है कंटेंट के नहीं, बट मैंने मना कर रखा है। मैं चाहता हूं कि पहले दो तीन क्लासें आप पहले मेरी कर लें, शेड्यूल थ्री पूरा कर लें, फिर हम क्लासेस डाल देंगे, फिर आप उनको देख सकते हो। उससे पहले हम नहीं चाहते कि आप क्लासेस को देखें जिससे आपका फ्लो बिगड़े। <clears throat> रवि कह रहा है सर हमें रिवीजन करने के लिए कितना टाइम चाहिए? ऐसा कुछ टाइम की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मैं आपको एक बात बताता हूं रवि, बात को ध्यान से सुनना, बिल्कुल आसान है। जितना मैंने आज पढ़ाया कोई मुश्किल था? रोज आना आपको लगेगा ये तो बिल्कुल आसान बात थी। The only problem lies is कि आपका कंटेंट बहुत ज्यादा है। तो इसलिए सोचना है तो पता क्या सोचो कि आज की क्लास को समराइज करके मैं अपने पास कैसे रख लूं, ठीक है ना। अगर उसका पीडीएफ बनाकर अपने पास रख लूं या उसका कोई ऑडियो बना के मैं रख लूं, मैं भी आपको उसकी समरीज दूंगा, लेकिन मेरी समरीज में और आपकी समरीज में अंतर होगा। आपकी समरी जो आपको चाहिए उसके हिसाब से होगी, मेरी समरी जो मुझे लगता है एक जनरल स्टूडेंट को चाहिए होती है उसके हिसाब से होती है। तो आप अपने पास अगर अपनी एक समरी हर क्लास की बनाते रहेंगे तो आपको बहुत अच्छा रहेगा। बाकी otherwise you will enjoy financial reporting, आपको बहुत अच्छा लगेगा, आपको लगेगा कि हाँ ये कितने करेक्ट स्टैंडर्ड्स हैं। तो आज की क्लास केवल यहीं तक, और जिन जिन स्टूडेंट्स को दिक्कत है please continue to to be in contact on Telegram, ताकि हम लोग अपने पास काम करते रहे। मैं आपको बता दूं कि अगर <clears throat> मैं Telegram पर बहुत ज्यादा एक्टिव नहीं हूं, आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर अपनी queries, only queries, only queries, वो भी सब्जेक्ट क्वेरीज, मुझे आप टेक्निकल क्वेरी भेजेंगे तो कोई फायदा ना होगा, मैं ना उनको पढ़ पाऊंगा ना समझ पाऊंगा। तो इसका मतलब आप मुझसे सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट की क्वेरीज इस नंबर पे व्हाट्सएप अगर आप मुझे करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। मैं Telegram पर भी हूं पर मैं बहुत एक्टिव नहीं हूं Telegram पर, इसलिए आप उस Telegram से मुझसे ज्यादा अपेक्षा ना करें। मुझे Telegram बहुत कम समझ में आया, मैंने बहुत ट्राई किया लेकिन मुझे नहीं समझ में आया। तो हम आज के लिए इतना ही पढ़ रहे हैं और हम आपको मंडे को मिलने वाले हैं with schedule three. Thank you and bye. हाँ कल्पेश, जो स्लाइड्स हैं, जो स्लाइड्स हैं ये सारी की सारी आपको एलएमएस पर मिल जाएंगी, ठीक है ना। बस ठीक है, बाय।